नंदनवन थाना क्षेत्र में दो अपराधियों ने एक युवक पर जानलेवा हमला कर दिया। चाकू से वार कर उसे जान से मारने की कोशिश की। अपराधी की पत्नी के साथ युवक का विवाद हुआ था। एक आरोपी को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। आरोपियों में सेवादल नगर निवासी बंटी ठवरे और बापूनगर निवासी चेतन मल्लेवार बताए गए। जख्मी युवक शुभम दिलीप सात पैसे का उपचार जारी था। पुलिस ने शुभम की मां संगीता की शिकायत पर आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया। शनिवार को शाम के वक्त शुभम का किसी बात को लेकर बंटी की पत्नी के साथ विवाद हो गया। गाली गलौज के बाद मामला शांत हो गया। रात में बंटी घर लौटा तो पत्नी ने विवाद की जानकारी दी। बंटी ने अपने साथी चेतन को साथ लेकर शुभम की खोजबीन शुरू की। रात सवा ग्यारह बजे के दौरान शुभम भांडे प्लाट चौक पर स्थित एक पान ठेले के सामने खड़ा मिला। दोनों आरोपियों ने उसे घेर कर पीटना शुरू कर दिया। इसी दौरान बंटी ने शुभम के पेट में चाकू घोंप दिया और फरार हो गया। स्थानीय नागरिकों ने घटना की जानकारी पुलिस को दी। शुभम को उपचार के लिए मेडिकल अस्पताल ले जाया गया। पुलिस ने हत्या के प्रयास का मामला दर्ज कर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी। बंटी और चेतन के खिलाफ कई आपराधिक मामले दर्ज हैं। किसी समय बंटी की परिसर में तूती बोलती थी। पुलिस ने उस पर लगाम कसने के लिए एमपीडीए भी लगाया था।
शनिवारी रात्री अ, सव्वा अकराच्या सुमारास भांडे प्लॉट चौकामध्ये एक अ, बंटी ठाव ठावरे या अ, रेकॉर्डवरचा आरोपी आहे. यांनी शुभम सातपुते शुभम सातपैसे याला चाकूने अ, जखमी केले होते. त्यानंतर तो तिथून पळाला. त्याच्या आई आणि भावाने त्याला दवाखान्यात ॲडमिट केलं होतं. त्यानंतर त्याच्या आईने फिर्याद दिली होती. शुभम अ, शुभम अ, सातपैसे आणि हा बंटी ठावरे हे जवळजवळ राहणारे आहेत. तर लहान मुलांच्या आणि अ, घरच्यांच्या छोट्याशा वादावरून त्या एकमेकांचा वाद झाला होता. त्याच्यावर ह्यांनी अ, बंटी ठावरे त्याच्यावर हा हमला केला होता. सध्या त्याला अटक केलेला आहे. पुढचा तपास चालू आहे.
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.